नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 3.7 volt की बैटरी से LED Tester बनाना सिखाने वाले हैं। वैसे तो तमाम मैंने वीडियो बनाया है जो कि हमारा मतलब बिजली से चलता है और उससे हम LED टेस्ट टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में 3.7 volt की बैटरी से आल मतलब किसी भी तरह का आपके पास LED हो उसे आप टेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या कंपोनेंट लेना है वो आपको हम बता देते हैं। देखिए सबसे पहले आपको इस तरह का कोई आपके पास S M P S power supply हो उसमें से आपको ये इंडक्टर कॉयल ये निकाल लेना है, ठीक है। ये कॉयल आपको निकाल लेना है। इस कॉयल में चार लेग होते हैं, आप जैसा कि देख सकते हैं ये दोनों लेग आपस में कंटिन्यूटी देता है और ये दोनों लेग आपस में कंटिन्यूटी देता है। तो अब हमें एक कॉयल लेके और सबसे पहले क्या करना है हमें एक इस साइड का और एक इस साइड का, यानी दोनों कॉयल का एक एक वायर जो है हमें ये वायर से दोनों को शॉर्ट कर देना है। तो दोनों को हम यहाँ से और यहाँ पे दोनों पे वायर लगा लेते हैं। इस तरह से हमें यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कॉयल का एक वायर और दूसरे कॉयल का एक वायर, ये आपस में वायर से आपको यहाँ पे टच कर देना है, शॉर्ट कर देना है, ठीक है। इसके बाद हमें लेना है एक ट्रांजिस्टर जो कि आपके मार्केट में मिल जाएगा लगभग इजी 10 से 15 रुपये के आसपास में ये मिल जाता है। इसका नंबर है टी I P इकतालीस सी, ठीक है। ये ट्रांजिस्टर ले लेना है और इस ट्रांजिस्टर का बीच वाला लेग, ठीक है, यहाँ बीच वाला लेग आपको यहाँ पे जोड़ना है, ठीक है, इस पॉइंट पे। तो यहाँ मैं इसे जो एक पिन ये खाली है, एक पिन ये खाली है, ठीक है। तो एक खाली वाली पिन पे आपको ट्रांजिस्टर का बीच वाला लेग जो है इस तरह से यहाँ पे सोल्ड कर देना है। अभी हमारा ये ट्रांजिस्टर का बीच वाला जोड़ दिया। इसके बाद आपको लेना है एक वन किलो ओम का रजिस्टर, ठीक है। यहाँ वन किलो ओम का रजिस्टर लेके और आपको इसे कहाँ लगाना है, एक आपका रहेगा जो आपका कॉयल का ये वाला पॉइंट खाली है इस पे, और एक इसके एक नंबर पिन पे, ट्रांजिस्टर के एक नंबर पिन पे। तो कुछ इस तरह से हमें यहाँ पे लगाना होगा। तो यहाँ हमारा रेजिस्टेंस लग चुका है ट्रांजिस्टर के एक नंबर पिन से कॉयल के इस वाले पॉइंट पे, ठीक है। बीच में हमने ये लगा दिया आपको, मतलब ये नहीं लगाने से आपका क्या होगा कि ये दोनों वायर आपस में सट जाएगा, फिर आपका सर्किट काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये किसी भी तरह मतलब प्लास्टिक हो आपका और भी कोई चीज़, मतलब सटना नहीं चाहिए, टेप भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपको ले लेना है एक डायोड। डायोड का नंबर है एस आर थ्री सिक्स जीरो, ठीक है। ये डी सी डायोड होता है, तो ये लेना है। आप इसके जगह I N चौवन जीरो आठ भी ले सकते हैं, लेकिन जब चौवन जीरो आठ लेंगे तो यहाँ आपका जो है ये कॉयल बहुत तेज़ी से आवाज़ करेगा, ठीक है। तो यहाँ चूँकि हमको डीसी को डीसी मतलब हाई करना है तो डीसी डायोड यहाँ लेना उचित है, ठीक है। यहाँ आपको लेना है एस आर तीन सौ साठ। ये आपको कहाँ मिलेगा, आपके पास जो S M P S power supply है, इस पावर सप्लाई में यहाँ पे देखिए सबसे मोटा वाला जो होता है ये डायोड होता है, ठीक है। ये ले लेना है। अब इसे आपको जोड़ना है जो आपका ट्रांजिस्टर का बीच वाला लेग है, बीच वाले लेग पे इस तरह जोड़ना है। यानी यहाँ देखिए ब्लैक साइड आपका एनोड हो गया और ये व्हाइट पट्टी जिस साइड में वो हमारा कैथोड हो गया। तो एनोड को आपको ट्रांजिस्टर के बीच वाले लेग पे यहाँ पे जोड़ देना है। बीच में हम इसलिए लगा दी फिर यहाँ हमारा शॉर्टिंग न हो, तो यहाँ मैं इसे जोड़ लेता हूँ। अब यहाँ डायोड जोड़ लेने के बाद एक वायर का टुकड़ा हमें लेना है और वायर के टुकड़े को आपको क्या करना है, ट्रांजिस्टर के 3 नंबर पिन पे आपको इसे जोड़ देना है। सर्किट थोड़ा लंबा लग रहा हो लेकिन आपको लंबा नहीं है, बहुत छोटा सर्किट है और सेफ भी सर्किट है, ठीक है। यहाँ देखिए आपको 3 नंबर पे यहाँ पे लगा देना है। 3 नंबर पे लगा देने के बाद अब आपको लेना है एक कैपेसिटर। आप यहाँ 50 वोल्ट से प्लस लेंगे, आपका 47 यूएफ हो या 100 यूएफ हो, इस तरह से आपको लेना है। तो मैंने यहाँ देखिए 80 वोल्ट का लिया है, 100 यूएफ का, ठीक है। ये कैपेसिटर ले लेना है और इसे कनेक्शन यहाँ कैसे करना है, जो डायोड का आपका सिल्वर पट्टी वाला साइड है ये प्लस हो गया, तो हमें कैपेसिटर का यहाँ प्लस लगा देना है और जो वायर हमने यहाँ लिया है इस पर माइनस को लगा देना है। अब दोस्तों आपको ले लेना है एक रजिस्टर, ये आप 1 वाट हाफ वाट कोई भी ले सकते हैं। ये हमने लिया है वहाँ 1 किलो ओम का रजिस्टर, आप इसके जगह 3.3 किलो ओम तक का ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैंने 1 किलो ओम, चूँकि मेरे पास 3.3 के का नहीं था, ये 1 के का रजिस्टेंस था, इसलिए मैं इसे लगा रहा हूँ। यहाँ 1 के का जो रजिस्टेंस है आपको डायोड के यहाँ कैथोड पे आपको इसे सोल्ड कर देना है। तो यहाँ हमने रजिस्टर को भी यहाँ सोल्ड कर दिया है। अब हमारा जो सर्किट है वो बनके कंप्लीट हो चुका है। अब इसे हमें सप्लाई देना और आउटपुट मतलब इनपुट और आउटपुट सप्लाई देने के लिए वायर जोड़ना है। तो यहाँ देखिए मैंने पहले बोला कि 3.7 volt की बैटरी से हम इसे चलाने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको अपने बैटरी का वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ कि हमारी बैटरी कितनी वोल्ट तक चार्ज है। तो आप देख सकते हैं जो हमारे बैटरी का करंट है वो 3.97, ठीक है। ये वोल्ट हमारे बैटरी का जो वोल्टेज है। इसके बाद अब इसका हम कनेक्शन ऐसे करेंगे, यहाँ मैंने स्विच इसलिए लगा दिया कि इसे ऑन ऑफ करने के लिए हमने यहाँ पे स्विच ऑलरेडी लगा दिया, ठीक है। अब दोस्तों चलिए बैटरी का कनेक्शन पहले कर लेते हैं। तो यहाँ बैटरी का कनेक्शन हमें करना है, जो हमारा ये ब्लैक वाला माइनस है, माइनस को ट्रांजिस्टर के 3 नंबर वाले पिन पे आपको जोड़ देना है। इसके बाद जो हमारा प्लस वायर है, बैटरी का प्लस है, तो जो हमने दोनों देखिए दोनों कॉइल को वायर की मदद से शॉर्ट किया था, आप इस पे यहाँ चाहे यहाँ कहीं भी जोड़ सकते हैं, यहाँ जोड़े या यहाँ जोड़ें, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर ही सोल्ड कर देता हूँ।
तो ये हमारा प्लस और माइनस का जो हमारा जो सप्लाई था वो हमने जोड़ दिया है। इसके बाद हमें आउटपुट लेने के लिए दो वायर की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि मैं यहाँ ये देखिए एक रेड का और एक ब्लू का ये वायर मैंने ले लिया है। तो इन इसका जो माइनस होगा, हमें एक वायर जहाँ बैटरी का माइनस हमने जोड़ा है वहीं पे इसका भी माइनस हम जोड़ लेंगे। एक प्लस वाला जो होगा हमारा जो रजिस्टेंस जहाँ लगा हुआ है, रजिस्टेंस के इस साइड में हमें यहाँ पे जोड़ देना है। अब ये हमारा आउटपुट हो गया। अब दोस्तों हमारा जो LED Tester है वो बन के कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब इसकी चेकिंग बाकी है, तो आइए हम चेक करके आपको दिखा देते हैं। सबसे पहले यहाँ हम ये दिखा देते हैं कि ये हमारा आउटपुट वोल्टेज कितना दे रहा है। तो मल्टीमीटर के हम को हमने 200 डीसी 200 के रेंज में रख दिया है और अब हम इसके स्विच को ऑन करते हैं। तो यहाँ हम स्विच को ऑन कर दिया, प्लस को प्लस पे और माइनस को माइनस पे यहाँ पे हम लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो हमको वोल्टेज मिल रहा है वो 74 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। 74 वोल्ट डीसी हमको मिल रहा है। अब यहाँ पे आप चाहे तो यहाँ डायरेक्ट प्राड लगा दें, ठीक है, या कोई वायर लेके आप किसी भी मतलब ये LED को, चाहे आपके पास इस तरह का M C P C B, D O B या एक LED, दो LED कोई भी हो, आप इस तरह का कुछ भी हो आप उसे बड़े आराम से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ चेक करने के लिए यहाँ क्या है, मैं मल्टीमीटर का यूज़ कर लेता हूँ। तो चूँकि प्राड इसमें मैं नहीं जोड़ूंगा, मल्टीमीटर के दोनों सॉकेट में मैं इस वायर को यहाँ पे लगा लेता हूँ। तो माइनस वाला इसके माइनस वाले में और प्लस वाला इसके प्लस में मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, ठीक है। तो अब आप देखिए चूँकि हमारा ऑफ है, ये चार्ज है, इसलिए वही बता रहा है। अब हम फिर से इसको ऑन कर देते हैं। जैसे ही मैंने ऑन किया, यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा वोल्टेज है वो 74 वोल्ट हो गया है। अब हम इसे इस तरह का जो M C P C B आता है इसे टेस्ट करके देखेंगे। तो देखिए यहाँ हम एक LED भी चेक कर सकते हैं, दो LED भी चेक कर सकते हैं। अब यहाँ वोल्टेज आप देखिए, देखिए एक LED हम चेक कर रहे हैं तो देखिए 9 वोल्ट की इसमें LED हमारा लगा होता है, तो वहाँ पे 8 पॉइंट देखिए कितना वोल्ट दिखा रहा है वो हमको बता रहा है 8.1 वोल्ट, ठीक है। दो LED चेक करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं 16.1। इसके बाद तीन LED चेक करेंगे तो तेईस दशमलव, यानी कि यहाँ देखिए अब चार LED तो 31.8। अगर इसे हम पूरा M C P C B जलाना चाहें तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं कि पूरा M C P C B हमारा जो है इस 3.7 वोल्ट की बैटरी से ये जल रहा है, ठीक है। और इस तरह का आपके पास जो होगा ये DOB होगा, DOB के भी LED को आप चेक कर सकते हैं। देखिए एक LED, इस तरह से देखिए यहाँ पे एक एक LED को एक LED या दो LED आप जैसे चाहे वैसे चेक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ देखिए छोटी LED कुछ आती हैं, तो यहाँ पे ये आपका देखिए छोटी LED को भी हम चेक कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको करंट मारने का इसमें कोई डर नहीं, करंट नहीं लगेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका छोटी LED भी इससे हम जला सकते हैं। यहाँ छोटी LED हमारी 2.0 वोल्ट ये करंट ले रही है, ठीक है। देखिए यहाँ पे 2.0। इसके बाद यहाँ हम ये एट एम एम का जो हमारा मटका होता है इसे हम चेक करेंगे। देखिए एट एम एम का मटका भी हमारा ये LED ख़राब है। तो इसके बाद यहाँ मेरे पास एक रेड कलर का और LED है, इसे हम चेक करते हैं। यहाँ देखिए रेड कलर का हमारा LED जो है बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद इससे आप जीनर को भी टेस्ट कर सकते हैं, वो कैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे जीनर चेक करने के लिए, चूँकि जीनर आपका सही ख़राब मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं, लेकिन किसी किसी का यहाँ लिखा लिखा हुआ मिट जाता है तो हमें पता नहीं चल पाता है कि हमारा जीनर कितने वोल्ट का है। तो यहाँ आप लगाएंगे, देखिए इसके दोनों पॉइंट पे, सॉरी ये उल्टा है, इसको सीधा कर लेते हैं इस तरह से। तो आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ शो कर रहा है 9.5, यानी ये हमारा 9 वोल्ट 9 वोल्ट का ये जीनर है, ठीक है। ये एक आंकड़ा आपको बता देगा, आधा वोल्ट इधर उधर आपका हो सकता है। तो इस तरह से हम दूसरे जीनर को चेक कर सकते हैं। देखिए एट पॉइंट, चूँकि 8.2 का हमारा जीनर आता है तो यहाँ देखिए 8.4 हमको शो हो रहा है, यानी हमारा जो ये जीनर है ये 8.2 वोल्ट का है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं और यहाँ चेक कर लेता हूँ। ये मेरे पास जो है ये 12 वोल्ट का ये LED बल्ब है, ठीक है, 12 वोल्ट डीसी LED बल्ब है। तो इसे हम यहाँ पे एक बार चेक करके देखते हैं। तो यहाँ इसके प्लस पे लगा दिया और यहाँ इसके माइनस पे लगा दिया। तो आप देख सकते हैं 12 वोल्ट का जो LED हमारा है ये मतलब फुल रोशनी में तो नहीं जल रहा है, लेकिन यहाँ ग्लो हो जा रही है, जल जा रहा है, ठीक है। जबकि इस बैटरी से हम इसे जलाना चाहें तो ये पॉसिबल नहीं है, नहीं जलेगा। तो इस तरह से आप LED tester बना के और 3.7 वोल्ट बैटरी से सभी प्रकार के LED को बड़े आराम से चेक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।